हेलो my dear friends, आज के वीडियो में मैं आज आपको Basic Electrical Engineering में चैप्टर नंबर फाइव इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशंस में जो earthing का टॉपिक्स है उसके बारे में बताने वाला हूँ, जिसमें आज हम earthing क्या है, उसका जो बेसिक कंसेप्ट है, वो earthing system है किस तरह से वर्क करती है और earthing क्या है, उसका पर्पस भी क्या है, उसके साथ जो उसके टाइप्स है जिसमें Method भी बोला जाता है, तो कितने टाइप्स की Method है, उन सभी के बारे में इस वीडियो में मैं आज डिस्कशन करने वाला हूँ। उससे पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। तो चलिए अब हम दोस्तों earthing के बारे में समझते हैं। जो earthing का कंसेप्ट है वो किस तरह का है। तो earthing के बारे में हम देखें तो earthing एक ऐसी सिस्टम है जो प्रोटेक्शन करती है, जो ह्यूमंस बॉडी होती है उसके लिए प्रोटेक्शन में यूज़ की जाती है। जो यहाँ पे जो कोई भी पीपल है वो लाइव वर्किंग कर रहा है, कोई भी जो कॉमर्शियल है, रेसिडेंशियल है और इंडस्ट्रियल Installation में जब भी ऑपरेटर होते हैं और उसके साथ ही जो कोई पर्सन है तो जो कोई भी इलेक्ट्रिसिटी के ऑपरेशन में उसके साथ लाइवली कनेक्ट होते हैं, जिस तरह से मशीन होते हैं, मशीन के साथ और कोई भी उसके जब शॉक लगता है तो उसके रिगार्डिंग उसे प्रोटेक्शन देता है, जिसे हम earthing बोलते हैं, जो वन टाइप ऑफ प्रोटेक्शन ही है। उसके साथ ही हम उसका जो बेसिक कंसेप्ट में देखें तो उसमें क्या है, प्रोटेक्शन अगेंस्ट जो Installation है वो Installation की डिज़ाइन किस तरह से है और जो कोई भी स्टैंडर्ड इक्विपमेंट है उसमें सभी में earthing का वायर भी कनेक्ट किया होता है। उसके साथ देखें तो earthing है क्या, तो <clears throat> मैंने पहले ही बता दिया कि यहाँ पे earthing क्या है। तो जब शॉर्ट सर्किट होता है तब जो कोई भी मेटेलिक बॉडी होती है वो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट होते हैं, तो वो कोई भी ह्यूमन बॉडी को टच करती है तो उस तरह से जो उसे करंट लगना चाहिए, यानी कि कोई भी हाई करंट होता है तो वो करंट है वो डायरेक्टली अर्थ में फ्लो हो जाता है, उसे हम earthing कहते हैं। अगर कोई भी मशीन है उसमें कोई फॉल्ट क्रिएट होता है तो earthing wire थ्रू वो अर्थ यानी कि ग्राउंड में हो जाता है। तो देखिए यहाँ पे आपको मैंने एक फिगर के थ्रू भी बताया है। तो देखिए यहाँ पे एक ट्रांसफार्मर जैसा लगा हुआ है, यहाँ पे फ्यूज़ लगा है, क्योंकि फ्यूज़ भी है वो, वो भी एक प्रोटेक्शन के रिगार्डिंग ही हम यूज़ करते हैं। और यहाँ पे जो हमारा फॉल्ट क्रिएट होता है वो कहाँ पे, जो फॉल्टी टोस्टर है इसमें क्रिएट होता है। और यहाँ पे कोई एक मानव है जो इस टोस्टर को यूज़ कर रहा है, तो उसमें क्या है, जब वो टोस्टर को टच करेगा तो ह्यूमन बॉडी में से जो करंट, हाई करंट फ्लो होगा वो देखिए किस तरह से अर्थ होता है और अर्थ से हमारा नेगेटिव साइकिल पूरा साइकिल कंप्लीट हो जाता है। तो यहाँ पे आप अच्छी तरह से देख सकते हैं कि किस तरह से हमारा करंट है उसकी जो डायरेक्शन है फ्लो होने की वो आप देख सकते हैं, क्योंकि टोस्टर में हाई वोल्टेज होते हैं। यहाँ पे जो हाई वोल्टेज का सिंबल दिया हुआ है तो हाई वोल्टेज भी आप देख सकते हैं। तो इस तरह से आप earthing समझ सकते हैं। उसके बाद उसका पर्पज़ क्या है, जो मेन पर्पज़ होना चाहिए, तो मेन पर्पज़ क्या है, जो इलेक्ट्रिकल शॉक लगता है ह्यूमन बॉडी को, उसको रिड्यूस करने, उसको अवॉइड करने के लिए होता है। और जो लीकेज करंट फ्लो होता है वो कोई दूसरे पार्ट में फ्लो न हो और डायरेक्टली अर्थ हो जाए, उसका भी एक पर्पज़ है। यहाँ पे सभी मैंने आपको पर्पज़ दिया हुआ है। जो कंडक्टिव पार्ट है उसका जो पोटेंशियल डिफरेंट होता है वो डेंजरस होता है, तो काफ़ी ह्यूमन बॉडी यानी कोई मशीन को भी काफ़ी डैमेज कर सकता है, तो वो भी हम डायरेक्टली अर्थ कर सकते हैं। उसके साथ ही <clears throat> जो हाई वोल्टेज फ्लो होते हैं उसके इलेक्ट्रिकल सिस्टम के कोई पार्ट्स होते हैं उसको भी डैमेज होने ना दे, वो सेफ्टी प्रोटेक्शन के लिए भी हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे ये सब है वो हमारे earthing के, earthing के रिगार्डिंग जो हमारा पर्पज़ है वो होना चाहिए। उसके बाद देखिए तो गुड earthing की क्वालिटी क्या है, तो गुड earthing की क्वालिटी में जो उसका रेजिस्टेंस होता है वो लो होता है, must be of low electric resistance, must be good corrosion resistance. Corrosion यानी कि हम जिसे बोलते हैं कोरोजन होता है वो। उसके बाद must be able dissipate high fault current respectively, जो हाई करंट फ्लो होता है वो हमारा डायरेक्टली इस तरह से ग्राउंड हो जाना चाहिए। उसके बाद देखिए इलेक्ट्रिकल शॉक क्या है, तो इलेक्ट्रिकल शॉक हम देखते हैं कि H V high voltage line है जिसे हम इलेवन के वी बोलते हैं या थर्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड वोल्ट है, जो ह्यूमन बॉडी को टच करता है तो काफ़ी डेंजरस होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ह्यूमन बॉडी है जिसमें एक में शॉक लगा हुआ है और इसमें एक में शॉक लगा नहीं हुआ है। तो यहाँ पे आपको दो बॉडी दिखाई दे रही है ह्यूमन बॉडी, जिसमें मैंने यहाँ पे जिसका इम्पीडेंस क्या है 500 टू 6000 ओहम से, depends on skin moisture and other factors. जो हमारा ह्यूमन बॉडी का रेजिस्टेंस है वो मेगा ओम में भी है, तो उसकी जो फ्रीक्वेंसी है, इंडक्टर है, करंट किस तरह से ले सकते हैं, कितना वोल्टेज है, और इलेक्ट्रिकल शॉक के लिए यहाँ पे जो डिस्क्रिप्शन है वो भी दिया हुआ है कि परसेंटेज ले, परसेप्शन लेवल कितना है, नो लैग टू लेवल कितना है, वो सब इस पे इंक्लूड है। तो आप इसमें एक बार रीड करिए और आपको भी पता चल सकता है कि ह्यूमन बॉडी में शॉक किस तरह से लगता है। तो यहाँ पे अब हम earthing की Method की बात करें यानी उसके टाइप्स देखें, तो यहाँ पे आपके सामने मैंने फाइव टाइप्स है, जिसमें Plate Earthing है, Pipe Earthing है, Rod Earthing है, Strip Earthing है और earthing थ्रू वाटर मेंस है, वो सब इसमें प्लाट इसके टाइप्स है। लेकिन यहाँ पे हम मेन थ्री टाइप्स के बारे में डिस्कशन करेंगे, Plate Earthing, Pipe Earthing और Rod Earthing.
ये जो earthing है वो सभी घरों में या सभी इंडस्ट्री में भी किया जाता है, कॉमर्शियल और रेसिडेंशियल एरिया के लिए। तो यहाँ पे हम देखें earthing इलेक्ट्रोड्स क्या है, तो earthing इलेक्ट्रोड्स है जिसमें तीन बेसिक कंपोनेंट है। तो यहाँ पे तीन बेसिक कंपोनेंट के बारे में देखें उससे पहले हम यहाँ पे अपनी फिगर भी देख ले कि earthing इलेक्ट्रोड किस तरह से होता है। तो आप फिगर में देख सकते हैं यहाँ पे वन टू एंड थ्री तीनों डायरेक्शन दी हुई है, जिसमें ग्राउंड के साथ कनेक्ट किया होता है और कनेक्शन है वो अर्थ इलेक्ट्रोड को दिया होता है। दूसरा है जो resistance and earth of surrounding electrode है उसके बारे में है। और तीसरा है जो पूरी बॉडी है उसके साथ grounding किया होता है, जिसके तीन बेसिक कंपोनेंट्स है उसमें अर्थ वायर है, कनेक्टर है और इलेक्ट्रोड। ये तीन हमारे बेसिक कंपोनेंट्स है, जिसमें एक अर्थ वायर होता है, कनेक्शन किया होता है और इलेक्ट्रोड्स होते हैं। जो इलेक्ट्रोड है वो इलेक्ट्रोलाइट के लिए यूज़ किए जाते हैं उसके बारे में। तो यहाँ पे हम Plate Earthing के बारे में देखें तो मैंने यहाँ पे आपको फिगर में Plate Earthing दिखाई हुई है, जिसमें हम जो सोइल है उसमें खड्डा खोद के यहाँ पे हम प्लेट लगाएंगे जिसमें चारकोल होगा। तो यहाँ पे किस तरह का वायर यूज़ किया जाता है और किस तरह का ग्राउंड लेवल रखना चाहिए वो भी है। तो थ्री मीटर का हम ग्राउंड लेवल में है वो डेप्थ करेंगे। उसके साथ ही जो हमारा जीआई वायर है, कॉपर वायर और GI wire earthing pipe plate earthing के लिए हम यूज़ करेंगे। तो उसके साथ ही जो हमारा सोल्ट है, तो सोल्ट की थिकनेस है 15 सेंटीमीटर जितनी थिकनेस रखेंगे मिनिमम। और उसके साथ ही जो सोल्ट है, चारकोल है, कोयल है, वो सब इसमें, ये भी हमारा जो है वो पाइप Plate Earthing ही है, जिसमें कॉपर की प्लेट लगी हुई है, मिक्सचर किया हुआ चारकोल एंड सोल्ट है, जीआई पाइप है और फर्नेस है। इस तरह से हम Plate Earthing है वो कर सकते हैं। उसके बाद जो हम देखें यहाँ पे तो Pipe Earthing किस तरह से होता है, जिसमें हम पाइप का यूज़ करते हैं। जो हमारा पाइप है वो 38 एम एम डायमीटर एंड 2 मीटर के लिए हम यूज़ करते हैं। उसके साथ ही जो ग्राउंड लेवल है उसका भी हमें रूल्स है वो अच्छी तरह से पढ़ लेना चाहिए, ताकि उस रूल से भी हम जिस तरह से हम Plate Earthing में करते हैं उसी तरह से हम Pipe Earthing में, लेकिन जो हम प्लेट यूज़ कर रहे थे उसकी जगह हमें यहाँ पे पाइप का यूज़ करना है, जिसमें सोल्ट है, चारकोल है, जिसमें का लेयर हम करते हैं, और यहाँ पे जीआई पाइप है और फर्नेस है। उसी तरह से हम देखिए तो यहाँ पे भी जो earthing है वो earthing के बारे में ही मैंने बताया है। जो Pipe Earthing है जिसमें पाइप का यूज़ किया जाता है और किस तरह से जीआई पाइप है, उसका वाटर लेवल क्या रखना है, वो सब इसमें आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा। उसके बाद यहाँ पे जो थर्ड है वो Rod Earthing है, जिसमें रोड इलेक्ट्रोड का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे आप फिगर में देख सकते हैं कॉपर अर्थ रोड है, डोवर है कॉपर अर्थ रोड, उसके साथ ही दोनों फिगर में आप देख सकते हैं कि किस तरह का रोड है, वो भी जो सिमिलर टू Pipe Earthing की तरह ही होता है। जिस तरह से हम Pipe Earthing करते हैं और उसका जो डायामीटर है ये 12.5 mm जितना डायामीटर है और कॉपर है उसका डायामीटर 16 mm जितना डायामीटर होता है। जो स्टील का हम वोलो सेक्शन यूज़ करते हैं उसका 25 mm जितना पाइप लेंथ और उससे भी कम और 3 मीटर जितना वर्टिकल जितना होता है। तो यहाँ पे मैंने Rod Earthing के बारे में दिखाया है आपको। और Rod Earthing है जिसमें हम पाइप की जगह रोड इलेक्ट्रोड का यूज करते हैं। तो यहाँ पे जो उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स है उसके साथ ही उसके में सॉल्ट और चारकोल वो सब इस तरह से यूज़ करते हैं। और जो ये सिस्टम है earthing system, ये काफ़ी चीप सिस्टम है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आपको earthing क्या है, earthing का कंसेप्ट किस तरह से यूज़ किया जाता है और उसकी जो डिफरेंस Method है उसके बारे में बताया है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video.